शाम की खुमारी सुबह पी के उतारी है, अंगूर की बेटी तो गई, बची बस ताड़ी है। नमस्कार, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल चेतना मंच पर और आप इस समय देख रहे हैं अपना प्रिय कार्यक्रम मंथन। आज हम शराब, शराबबंदी तथा जहरीली शराब से होने वाली मौतों के तांडव पर बात करेंगे। बहुत कष्टदायक है, रोज लोग मर रहे हैं, बड़ी तकलीफ होती है। उनके दिल से पूछ करके देखिए जिनके घर से कोई गया है। यह चिंता का विषय है। देश के जिन राज्यों में शराब की बिक्री पर पाबंदी है, वहां जहरीली शराब का कहर ज्यादा बरस रहा है। शराब का कहर इस कदर टूट रहा है कि रोज लाशों के ढेर बिछ रहे हैं। अभी हाल ही में हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और गृह मंत्री अमित शाह के गृह राज्य में जहरीली शराब से 50 लोगों की मौत हो चुकी है। वो मौत की चीत्कार अभी खामोश भी नहीं हुई थी कि एक और राज्य में जहरीली शराब ने 10 लोगों को अपना ग्रास बना लिया। ये ताजा मामला अपने आप को सुशासन का प्रतीक बताने वाले नीतीश कुमार के राज्य बिहार के छपरा जिले के मकेर थाना क्षेत्र का है, जहां जहरीली शराब पीने से भाता फुरिया गांव के रहने वाले चंदन महतो और कमल महतो की मौत हो गई थी। इनकी मौत के बाद भी गांव के बहुत सारे लोगों को अस्पताल में भर्ती कराया गया था। जांच में पता चला कि 14 लोगों की आंखों की रोशनी भी चली गई है और ये रोशनी भी जहरीली शराब पीने से गई है। अब सवाल ये उठता है कि मौत का ये तांडव कब तक चलेगा? हाल ही में इन दोनों दर्दनाक घटनाओं के बाद 14 लोगों को जहरीली शराब बेचने के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। क्या मजाक है! इस तरह की घटना के बाद पुलिस की कार्रवाई जनता के विश्वास को बामुश्किल स्थापित कर पाती है, यह सबको पता है। वास्तव में इस तरह की गिरफ्तारियां केवल शराब के काले बाजार की रक्षा करने में प्रशासन की मिलीभगत को छुपाने के लिए होती हैं। मैंने खुद एक बार नहीं, दो बार नहीं, दर्जनों बार अपने समाचारों में, अपने लेख में, अपने संपादकीय में यह बार बार लिखा है कि पुलिस और प्रशासन की मिली भगत के बिना किसी भी क्षेत्र में, किसी भी स्थान पर कोई अवैध धंधा चल ही नहीं सकता। दरअसल जो भी अवैध धंधा चलता है वो पुलिस के संरक्षण से चलता है, वहां के प्रशासन के संरक्षण से चलता है और साथ में वहां के लोकल नेतागणों का भी संरक्षण प्राप्त होता है। इस नए मामले को ही लीजिए। बड़ा सवाल यह है कि जब गुजरात और बिहार में शराब पर पूर्ण प्रतिबंध है तो यह शराब आती कहां से है? यह बहुत बड़ा सवाल है। दरअसल शराबबंदी के कानून तो शराब सेवन को अवैध घोषित करते हैं, मगर वास्तव में ऐसा होता नहीं है। शराब की बिक्री और इसके उत्पादन की भूमिगत व्यवस्था चलती रहती है, चलती रहती है, चलती रहती है। इस कुचक्र में शराबबंदी करने वाला राज्य अपना राजस्व भी खो बैठता है। शराब ऑफिशियली बेच करके जो रेवेन्यू उस राज्य को प्राप्त होना था वो भी चला जाता है और नकली, घटिया और मिलावटी शराब पीने से सैकड़ों लोगों की जान जाती रहती है, वो नुकसान होता है अलग। शराब के उपयोग को रोकने के लिए बनाए गए नियमों को लागू करने का लगातार उल्टा ही असर हो रहा है। जिस प्रदेश में देखिए, जो जहरीली शराब के सेवन से होने वाली जानलेवा विभीषिका के रूप में रोज हमारे सामने आता है, वास्तव में आज की परिस्थिति के अनुसार पूर्ण शराबबंदी एक हास्यपूर्ण पाखंड है। यह मजाक है। यह वोटों की खेती काटने के लिए जनता को दिया जाने वाला एक लॉलीपॉप है। इस पर खूब चर्चा होनी चाहिए। इसीलिए आज हमने इस विषय को आपके सामने रखा है और मंथन के लिए चुना है, ताकि पुनः कोई जहरीली शराब पीकर काल का ग्रास ना बने। आपको याद होगा, एक बार हरियाणा में उस वक्त के मुख्यमंत्री चौधरी बंसीलाल जी ने भी शराबबंदी की थी। शराबबंदी को अपना चुनावी हथियार बनाकर जब वे वोट मांगने गांव में गए और महिलाओं से पूछा कि अब तो आप लोग खुश हैं ना, मैंने शराब बंद कर दी है, तो महिलाएं पता क्या बोली? महिलाओं ने कहा उनके पति पहले तो केवल शराब ही पीते थे, अब तो जहर पी रहे हैं साहब, जहर। जो जहर चोरी छिपे बिकता है उसी को वो पी रहे हैं और पी के मर रहे हैं। कुछ महिलाओं ने यह भी बताया था कि उनके पति पहले तो शराब पीकर घर आ भी जाते थे, अब तो वे दिल्ली और राजस्थान के बॉर्डर पर ही पीते हैं और रात को वहीं पड़े रहते हैं। इसी प्रकार के ढेर सारे किस्से इस शराबबंदी से जुड़े हुए हैं। आप लोगों ने खूब पढ़े और सुने होंगे। मैं शराबबंदी का विरोध नहीं कर रहा हूं, मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूं कि शराबबंदी गलत है, लेकिन सरकार और उसके सड़ गल चुके सरकारी सिस्टम से यह अनुरोध कर रहा हूं कि पहले अपने सिस्टम को ठीक कीजिए, उस उस सिस्टम को बदलिए जो चंद सिक्कों के लालच में जहर बिकवाता है, जहर का कारोबार करवाता है, अवैध धंधा चलवाता है। उस सिस्टम को बदलिए। उस सिस्टम को बदलने की तुरंत आवश्यकता है और उस सिस्टम को बदल करके फिर खूब लागू कीजिए शराबबंदी, खूब लागू कीजिए दूसरे कड़े कानून। आपको अपना सिस्टम सुधारे बिना मौतों का यह तांडव बंद नहीं कर सकते, ये यूं ही चलता रहेगा। और हम बस एक दिन जहरीली शराब से इतने मरे, 20 मरे, 35 बीमार या 50 मरे, 14 बीमार बताकर हम यूं ही मौन होते रहेंगे और ये धंधा, ये गंदा धंधा पुलिस और सिस्टम के संरक्षण में ऐसे ही चलता रहेगा। इस विषय पर आप सोचना जरूर, और आप जहां जहां भी बैठे हैं अपनी सरकार से, अपने जनप्रतिनिधियों से, अपने पूरे सिस्टम से आंखों में आंखें डालकर सवाल भी कीजिए कि ये जो मौतें हो रही हैं, इन मौतों के बाद जो परिवार रो और बिलख रहे हैं, जो बच्चे अनाथ हो गए हैं, जिन माताओं के सुहाग उजड़ गए हैं, इनके लिए कौन जिम्मेदार है? उन बहनों को का क्या होगा जिनके हाथों में उनकी राखियां रखी रह गई है कि वो अपने भाई के की कलाई पर उसको बांध सके। ये सवाल है हमारे, आपके और इस देश के हर प्राणी के लिए जो पूछा ही जाना चाहिए। आज बस इतना ही। अपना और अपनों का खूब ख्याल रखना। आपके भीतर बैठे परमपिता परमात्मा को प्रणाम करता हूं। मेरा प्रणाम स्वीकार करें। नमस्कार।